नमस्कार दोस्तों, welcome to Oshi Astrology. मैं नीतू सिंह। दोस्तों, मुझसे जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि वीडियो की अपडेट आप सभी लोगों तक पहुंचती रहे। सास बहू में आए दिन झगड़े होते हैं। हर तीसरे घर में आपने सुना होगा कि सास बहू की नहीं बनती। मैं यहाँ ये नहीं कहूँगी कि यहाँ पे बहू की गलती होती है या फिर सास की गलती होती है। सास ज़्यादातर देखा गया है कि सास बहू को कभी बेटी नहीं मानती, कभी बेटी की तरह वो बहू को ट्रीट नहीं करती। लेकिन बहुत सारे घर ऐसे भी देखे गए हैं जहाँ बहू को बेटी से बढ़कर माना जाता है। तो जो रिश्ते में खटास होती है वो दोनों तरफ से होती है, किसी एक तरफ से नहीं होती है। अगर एक दूसरे को समझ लिया जाए तो ये एक रिश्ता बहुत ही अच्छा रिश्ता बन सकता है। बहुत सारे घरों में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, कहीं-कहीं अब क्या बोलूँ मैं, आ, हर घर का अपना अपना एक तरीका होता है। लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने जा रही हूँ कि अगर सास बहू में झगड़े होते हैं, सास बहू में नहीं बनती है, आए दिन वाद विवाद होते हैं, आए दिन किसी न किसी चीज़ को लेके, किसी न किसी बात को लेके झगड़े होते हैं, तो चलिए आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसा उपाय बताऊंगी जिसको करने से आप इन झगड़ों से निजात पा सकते हैं। अगर आप सास बहू में से एक हैं, ठीक है, जिनके बीच अक्सर अनबन रहती है, तालमेल अच्छा नहीं है, आए दिन किसी न किसी बात को लेके अनबन बनी रहती है, तो आपको अपने रिश्ते में प्यार को बढ़ाने के लिए दोनों के कमरे में लाल रंग की फ़ोटो फ्रेम रखना ज़रूरी है। आपको लाल रंग की एक सिंपल सी फ़ोटो फ्रेम आप अपने यानी सास को अपने रूम में भी और बहू को अपने रूम में भी रखनी चाहिए, जिससे दोनों की एक साथ खींची गई तस्वीर लगी हो, यानी जिसमें दोनों की एक साथ खींची हुई तस्वीर होने, जो फ़ोटो फ्रेम है आपको लाल रंग का लेना है और सास बहू की फ़ोटो उसमें एक साथ होनी चाहिए और दोनों को ये अपने रूम में रखना है। इससे क्या होगा कि आप में तालमेल बढ़ेगा, ठीक है, आप में प्यार बढ़ेगा, आप में एक दूसरे को समझने की शक्ति बढ़ेगी और जो आप में अनबन होती रहती है वो धीरे-धीरे ख़त्म होती चली जाएगी। दोस्तों, अगर आपको वीडियो मेरी पसंद आई, वीडियो लाइक करें, शेयर करें, मुझसे जुड़ने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे। जय माता दी।